हेलो एवरिवन, वेलकम टू दी करेंट अफेस सेशन और आज की इस करेंट अफेस सेशन में 6 और 7 जुलाई 2021 के कुछ इंपोर्टेंट एक्जाम रिलिवेंट करेंट अफेस को डिसकस करने वाले हैं वीडियो काफी जनों से नहीं आ रहे थे इसलिए जो करेंट अफेस एक्जाम के पॉइंट आफेस से इंपोर्टेंट है सबसे पहले उसे कवर करना इंपोर्टेंट है तो इसलिए आज हम लोग 6 और 7 जुलाई 2021 के कुछ महत्पूर्ण करेंट अफेस जो एक्जाम रिलिवेंट है उसे कवर करेंगे चनल पर नए है तो चनल को सस्क्राइब करके टेलिग्राम चनल जोइन कर ले सभी अपडेट्स सबसे पहले टेलिग्राम चनल के उपर सेर की जाती है तो जरूर टेलिग्राम चनल जोइन कर ले अब चलिए बात करते हैं आज इंपोर्टेंट करेंट अफेस के बारे में आज का सबसे पहला कोस्चन है भारत की सबसे बड़ी मुल्यवान सार्वजनिक रिन दाता कंपनी कैसी कंपनी तो सार्वरिनिक छेतर की मतलब कि PSU सेक्टर की सबसे बड़ी रिन दाता कंपनी जो वो कौन है ओवियस है यह एक बैंक ही होगा जो रिन देने का काम करेगा ओप्शन से स्टेट बैंक ओफ इंडिया इंडियन ओवर्सीज बैंक बैंक को बड़ोदा या पंजाब नेसनल बैंक तो सबसे बड़ी जो है रिन देने वाली मुल्यवान सारवजनिक छेत्र की कंपनी बन गई है वो बन गई है ओवर्सीज बैंक बात करते हैं इसके बारे हैं थोड़ा सा डीटेल में तो देखे जो इंडियन ओवर्सीज बैंक है यह भारत की सबसे बड़ी मुल्यवान सारवजनिक रिन दाता कंपनी बन गई है जिसका एम कैप, ध्यआद पर ध्यान दे एम क मतलब मार्केट में इसकी कितनी पुंजी छोड़ी हुई है ठीक है टोटल इसका कितना वैल्यू है ठीक है तो जो आपका इंडियन ओवरसीज बैंक है इसका मार्केट वैल्यू अभी है 51,887 करोड रुपे पिछले वर्स की तुनला में इसका जो मार्केट कैफ है एम कैफ है उसमें लगभक 57% की ब्रिधी दर्च की गई है तो काफी बड़ी ब्रिधी है बात करते हैं आगे तो इंडियन ओवरसीज बैंक के बाद कौन सी बैंक है तो पंजाब नेशनल बैंक दूसरे नमबर पे और इसके बाद बैंक को बड़ो जाज जो है वो तीसरे नमबर पे है इंडियन ओवरसीज बैंक की बात करते हैं तो इसके अस्थापना होई थी 10 फरवरी 1937 को और इसका मुख्याले चेन्नई में है ध्यान दे इसका मुख्याले मुंबई में नहीं है या देली में नहीं है इसका मुख्याले है चेन्नई में इंडियन ओवरसीज बैंक के CEO अभ अगले कोस्चन के उपर अगला कोस्चन है डिजिटल बैंकिंग को ससक्त बनाने के लिए एक्सिस बैंक ने किस कंपनी के साथ समझाता किया है ओप्शन से Microsoft, Facebook, Amazon Web Services या WhatsApp तो इसका राइट अंसर हो जाएगा जो एक्सिस बैंक है इसने किस के साथ तो Amazon Web Services Amazon Web Services Amazon का ही एक कंपनी है उसी के साथ समझाता किया है बात करते हैं इसके बारे में डिटेल में तो देखे डिजिटल बैंकिंग सेवाओं को ससक्त बनाने के लिए मतलब की मजबूत बनाने के लिए जो है एक्सिस बैंक ने Amazon Web Services के साथ समझाता किया है इससे क्या होगा तो बैंक खाता काफी तेजी से खोलने के लिए टेकनलोजी बिक्सित करेगा कौन तो Amazon Web Services और इसमें जो है छे मिनिट में एक खाता खोला जा पाएगा जिससे जो है काफी स्पीड से जो है नए नए खाते खोलने में एक्सिस बैंक को मदद मिलेगी Amazon Web Services Amazon नामा कंपनी जो है जो मेंली जो है इक ओमर्स छेतर में अपना व्यवसाय करता है उसी का एक उपकरम है एक सबसेडरी कंपनी है ध्यान दे एक्सिस बैंक के जो CEO है अभी है अमिताब चोधरी और Amazon के CEO कौन थे तो Jeff Bezos थे लेकिन उन्होंने क्या क्या इस्तीफा दे दिया ठीक है और उसके बाद जेंडी जेसी ठीक है कौन तो एनडी जेसी किसे तो एनडी जेसी को जो है इसका CEO नया बनाया गया है आगे बात करते हैं बागे अगले question के उपर अगला कोश्चन है भारतिय सेना प्रमुख मनोज मुकुन नर्वाने ने किस देश में भारतिय सैनिकों के युधस मारक का उधगाटन किया है औप्सें से England, Italy, Paris या Germany इसका रायट अन्सर हो जाएगा जो भारतिय सेना प्रमुख मनोज मुकुन नर्वाने यह हाली में दो देशों की आतरा पह गया थे England और Italy किन्दो देशों की तो England और Italy की आतरा हम गया थे और इन्हों ने युधस मारक का उदगाटन किया है वो किया है इटली में तो ध्यान देंगे इसका right answer हो जगा इटली बात करते हैं इसके बारे में दिटेल में तो जो भारतिय सेना के अध्यक्ष है नोज मुकुन नर्वाने इन्हों ने जो है UK मतलब कि इंगलेंड और इटली की आतरा के दोरान इटली के casino सहर में जो है भारतिय सेनिकों के युधस मारक का उधगाटन किया है ध्यान देंगे 2020 स्योथ के समय जो है उने- wszystkies जो है इंग्सलैने में और इसके साथ इंटली में बहुत सारे भारतिय सायनिक गये थे लड़ने के लिए इंग्लेन की तरप से और इसके साथ इंटली में ठीक है तो यहाँ पर जो है 5,000 सायनिक सहीध हो गये थे इटली में फासिवादी ताकतों के खिदाब लटते हुए ठीक है फासिवादी ताकतों के खिदाब लटते हुए और आपको पता होगा जर्मनीम जैसे नाजीवाद था ठीक है वैसी ही इंगलेंड में एक और सक्ति काम कर रही थी और उस सक्ति का नाम है फासिवादी ठीक है ना और फासिवादी ताकत जो था वो किसके नेतरित में काम कर रहा था तो बेनितो मुसोलिनी ठीक है बेनितो मुसोलिनी के नेतरित में काम कर रहा था और इसी यही जो है उसके नेता थे और उसी खिलाब जो है ये लड़ाई लड भारतीय मूल की सिरीशा बांधला, कौन तो भारतीय मूल की जो है शीरीशा बांधला है ये एक अंतरिक छात्री है ठीक है इन्हों ने किस कंपनी की रोकेट के साथ यहा यात्रा की ओप्शन से नासा, इस्पेसे एक्स, वर्जिन या ब्लू ओरिजन तो इसका राइट अंसर ह यह हो जाएगा वर्जिन ठीक है वर्षण कंपनी के साथ इन्होंने जो है एक अंत्रिक्ष यात्ऱा की और यह जो है अब भारत की तीसरी ऐसी महिला बन गई है भारत्य जिन्हों नेम रिक्ष्ष की यात्र की थी और ऐसा करने वाली हो भारते मुल की तीसरी महिला बन गई है बात करते हैं आगे तो देखे थोड़ा सा यह बात कर लेते हैं बुलू ओरिजिन के बारे में तो बुलू ओरिजिन से हाल ही में एमेजोन ठीक है एमेजोन के जो CEO थे जेफ बेजोस इन्होंने भी अंत्रिक इसका है Falcon Rocket ठीक है Falcon नामक जो Series है वस रोकेट का निर्बान करती है SpaceX और यह जो Falcon Rocket है इसे नासा भी अपने बहुत सारे प्रोजेक्ट में आगे आने वाले दिनों में यूज़ करने वाला है तो इस तरीके से SpaceX भी काफी नई कम्पनी और लेकिन अपनी अब पहचान काफी हद तक बना चुकी हुई कंपनी है SpaceX और नासा जो है काफी सारे प्रोजेट्स जो है SpaceX के साथ अब कर रहा है चले बात करते हैं हम आगे नेस्ट कोर्शन की ICC OID के मतलब की One Day International की दसक टीम दसक टीम मतलब पिछले 10 वर्सों में जो बेहतरीन परफॉमर्स है ठीक है जो परदर्सक है उनके साथ एक टीम बनाए गई है महिला किरकेट के तरब से इसमें किसे सामिल किया गया है भारतिय टीम के तरब से ओप्षन से जुलन गोस्वामी मिताली राज सेफाली वर्मा या फिर राधा यादो इसका रायट एंसर हो जाएगा म मिताली राज को सामिल किया गया है ICC की जो दसक टीम है महिलाओं की उसमें थोड़ा सा बात करते हैं इसके बारे में और तो देखिए ICC की जो वनडे इंटरनेशनल टीम है जो दसक किरकेट टीम है उसमें महिला किरकेट की जो एक खिलाडी है मिताली राज इसको भी सामिल किय गया है ठीक है और मिताली राज ने जो है हाली में एडवर्ट्स एडवर्स तो खिलाडी है उनको पच्छार कर सबसे अधिक रन बनाने वाली महीला खिलाडी बन गई है महीला खिलाडी ICC दसक ODI टीम दर्स वर्सों में जो बेहतरीन परफोर्मेंस करने वाले खिलाडी है उनको मिला कर एक टीम तयार किया गया है और वो जो है ICC के तरफ से मैचेश खेलेंगे ICC का मुख्यार है दुबई में है स्थापनावी थी 1909 में ध्यान रखेंगे आगे बात करते हैं अब नेस्ट कॉस्चन की भारत सरकार द्वारा हाल ही में किस सारवजनिक छेतर ध्यान देंगे यहां सारवजनिक छेतर हो जाएगा ठीक है पीडियेप डाउनलोड कर लिजएगा टेलिग्राम से वहाँ पे आप लोगों को इररलेस पीडियेप परवाइड कर दी जाती है तो आपको जो है पीडियेप पढ़कर जो है काफे अची तरीके से चीजों को समझने में मदद मिलेगी तो कोश्चन है भारत सरकार द्वारा हाल ही में किस सारवजनिक छेतर की बीमा कंपनी के अध्यक्ष के सेवा निवरित होने की उम्र को बारसट वर्स कर दिया गया है और फिर इंसुरेंस ओफ इंडिया तो इसका राइट अंसर हो जाएगा जो भारतिय जीवन विमानिकम है ये जो है इसका राइट अंसर है और इसके जो अध्यक्ष है इसके रिटार्मेंट की एज को जो है बारसट वर्क कर दिया गया है बात करते हैं ठोड़ा से इसके बा उसको बारसट वर्स कर दी है उसकी जो उम्र सीमा है वो बारसट वर्स कर दी है सरकार द्वारा भारते जिम बिमान गम के जो निगम स्टाब बिनिमे निगम स्टाब बिनिमे 1960 के जो नियम है उसमें जो है परिवर्तन किया है और जो है उम्र सीमा रिटार्मेंट की बार्स अटवर्स कर दी है इसका परमुख कारण समझते हैं इसका परमुख कारण क्या है तो LIC के में 10% सेरों का बिनिवेस करना है आप लोग को पता होगा ठीक है और ये 10% सेर के बिनिवेस है इसकी जो भार है मतलब कि जो काम करने की जिम्यदारी है वो दिया गया है MR कुमार को ठीक है किसको MR कुमार को और MR कुमार ही अभी LIC के अध्यक्ष है तो अगर ये जो है रिटार हो जाते तो सरकार का जो प्लाइनिंग था जो इन्होंने MR कुमार के साथ बनाया था उसे पूरा नहीं कर पाते और इसलिए जो है MR कुमार को यहाँ पे रिटार्मेंट की डेट बढ़ा कर अभी तक पद में बनाये रखा गया है तो इसके पीछे ये रिजन है क्योंकि सरकार कोडिनेट अभी कर रही है MR कुमार के साथ बाद में कल को कोई और अध्यक्ष चाहता तो उसके साथ फिर से जो है मेहनत करके कोडिनेशन की जाती इसलिए जो है MR कुमार को अभी अध्यक्ष के पद पर बनाये रखे जाने के लिए जो रिटार्मेंट की एज है वो बारसट वर्स कर दी गई है समझ मागिया आगे बात करते हैं अगले कोश्चन की अगला कोश्चन नहीं है ठीक है एक जानकारी है जैसा कि आप लोगों को पता होगा आठ राजों के गवर्नरों बदलाव किया गया था पिछले दिनों और इसके बाद जो है ठोड़ा सा लिश्ट देख लेते हैं ठोड़ा रिविजन भी आप लोगों का हो जाएगा गोवा के पी ये स्रिधरन पिललाई तिरिपूरा के सतदेव नरायन आरे और जार्खन के रमेस बैस और हरियाना के बंगारू दतातरे ठीक है बंगारू दतातरे जो है राजपाल बनाया गये है तो ये लिस्ट इंपोर्टेंट है ठीक है आगे बात करते हैं अब आगे नेश्ट कोस्चन की अगला कोस्चन है निपून भारतकार करम भारत सरकार की किस मंत्राले की योजना है ओप्शन से परिवार्यों स्वास्त कल्यान मंत्राले सिक्षा मंत्राले ग्रिह मंत्राले या फिर जलवायों परिवर्तन यों परियाव तो देखिए निपोन भारतकार करम जो है शिक्चा मंत्राले के द्वारा शुरू किया गया एक पहल है इसकी सिरुवाद ध्यान देंगे शिक्चा मंतरी रेमेस पोखरियाल निशंक ने की थी ये जो decision है ये cabinet परिवर्तन से पहले किया गया था कैबिनेट परिवर्तन के बाद कई सारे मंतरियों को अपना पल छोड़ना पड़ा था उसकी भी बात करेंगे आने वाले वीडियोस में तो देखिए 2027 तक जो है इसके तहत लक्ष रखा गया था कि grade 3, मतलब class 3 तक जो है बच्चों को साक्षर्ता और इसके साथ-साथ संख्यात्मक सिक्चा मतलब की number system से जो जुड़ी हुई संख्याएं है और इसके साथ-साथ उससे जुड़े जो mathematics है उसमें जो है students को बहतर बनाया जाने के लिए यह जो पहल है यह सुरू किया गया है निपून का फुल फॉर्म देखेंगे तो आप लोगों को इससे clearly पता चल जागा निपून का फुल फॉर्म है national initiative for proficiency in reading with understanding in numerocracy मतलब की जो numericals है उसको समझने के लिए जो है बिसोस तोर से यह पहल सुरू किया गया है सिक्चा मत्रालय का जो एक संख्यात्मक जो पढ़ाई है उसको करने के लिए जो है काम किया जाएगा और इसके लिए जो है NCRT जो है सिक्षकों को training देने का भी काम करेगी कौन NCRT ने इसके लिए एक प्रोग्राम चलाया है ध्यान देंगे important है निष्ठा नामक प्रोग्राम है ठीक है और निष्ठा नामक प्रोग्राम चलाया है निष्ठा का full form भी है निष्ठा का full form है National Initiative for School Heads and Teacher Holistic Advancement मतब टीचों को ठोड़ा सा holistic तरीके से advance करने के लिए यह जो project है यह चलाया गया है और इससे जो है निष्ठा नामक कारकरम को चलाने में मदद मिलेगी तो इस तरीके से इसका right answer हो जाएगा सिक्छा मंत्रा ले आगे बात करते हैं अगे question की अगला question है bold योजना क्या है bold option से क्रीसी अधारित उद्योग से जुड़ी हो योजना है क्रीसी अधारित उद्योग से जुड़ी हो योजना है बात करते हैं इसके बारे में डीटेल में अभी पता लग जाएगा यह bold है क्या तेक है bold है bamboo oasis in lands of drought ठीक है मतलब की बास का उत्पादन की शेतरों में तो सूखे से परभावी शेतरों में मतलब की सूखे से शेतरों में ठीक है बात कहाते हैं ठोड़ा से इसके बारे में और तो देखिए यह जो योजना है प्रमुक रूप से सुरूख किया गया है सूख मतलब की सूखे और अर्द सूखे सेतरों में बांस के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए बांस के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए इस योजना के सुरूख की गई है और यह योजना जो है शुरूख किया गया है खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज कॉर्परेशन के वी आईसी भी जो है आप लोगों को इसको देखने को मिलेगा कहीं कहीं तो इस परकार से यह जो है इस परकार का पहला मिसन है जिसमें बांस का उत्पादन किये जाने के लिए किसी सुस्क या अर्ध सुस्क छेदर को चुना गया है के वी आईसी द्वारा यहाँ बात कर लेते हैं के वी आईसी की तो इसकी सुरुवात की गई थी उन्हें सो चपन में ठीक है मुख्याला है मुंबई में में कितने देशों के पतिनी धियों ने भाग लिया ओप्शन से 150, 160, 142 या फिर 137 तो इसका राइट अंसर हो जाएगा कोविन गलोबल कॉन क्लेब में जो है 142 देशों के पतिनी धियों ने भाग लिया था बात करते ठोड़ा से इसके बारे में यह है क्या तो देखिए कोविन गलोबल कॉन क्लेब की अध्यक्सता की थी हमारे पधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने बैसिव का स्तर पर जो वेक्सिनेशन कारकरम है उसी को बढ़ावा देने का पहल है और ध्यान दे भारत में कोविन पोर्टल पर ही जो है कोविन नाइटीन वेक्सिनेशन का जो रेइस्ट्रेशन है वो किया जाता है इसको जो है पूरे बिश्शो के अस्तर पर डेबलब करने के लिए इस परकार का जो इनेसियेटीव है वो सुरू किया गया है हमारे पधान मंत्री नेशनल हेल्थ अथरोटी कौन तो नेशनल हेल्थ अथरोटी के द्वारा इसका आयवजन किया गया था यहां पर ध्यान दे कोविन को ओपन सोर्स मतलब कि सभी लोग परियोग कर सके ऐसी जो है इसकी डेवलाप्मेंट की जा रही है कोविन डोट इन जो है इस पॉर्टल का यूज जो है भारत में जो है कोविट 19 के रेजिस्टेशन के लिए किया जाता है आगे बात करते हैं नेश्ट कोशन की अगला कोशन है इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ओफ इंडिया कहां आयद किया जाएगा ओप्शन से गोवा महाराष्ट्रा करना अटकत और तेलंग तो इसमें कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ओफ इंडिया है हर बार जो है गोवा में आजित किया आता है कहां तो गोवा में और गोवा में इसका बावनवा संस्क्रण इस बार बावनवा संस्क्रण जो है वो आईवित किया जाए सत्य जीत रे lifetime achievement पुरुसकार इस नए पुरुसकार का नाम रखा गया है जो आने वाले नौमबर 2020 में International Film Festival of India में प्रदान किया जाएंगे तो ये थे महत्पुन करेंट अफियर्स 6 और 7 जुलाई के अब अब देखते हैं आज के important question की जो आप लोगों के लिए है question है PC महारणोविस के जन्म दिवस पर कौन सा दिवस मनाया जाता है option से राष्ट्री विग्यान दिवस, राष्ट्री खेल दिवस, राष्ट्री सांखी की दिवस या राष्ट्री सदभावना दिवस तो इसका right answer हो जाएगा क्या हो जाएगा चलिए बताए कमेंट बॉक्स में बात करेंगे इसका जो right answer है उसके बारे में अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद चैनल से जुणने के लिए वीडियो को अपने दोस्तों को भी जरू सेर करें पीडियेफ डाउनलोड कर ले टेलिग्राम से और रिविजन करते रहें धन्यवाद